नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ahamasmi के इस एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर। और व्याकरण की जो छठी इकाई है, नेट के सिलेबस में छठी इकाई जो है वह है व्याकरण का विशिष्ट अध्ययन, और उसमें जो टॉपिक्स लगे हुए हैं उनको कवर करने का प्रयास हम करेंगे। उसमें देखो पहला टॉपिक है परिभाषाएँ, ठीक है। तो इसमें कुछ परिभाषाएँ मैं बता चुका हूँ और कुछ परिभाषाएँ जो बची हैं वो आपको आने वाले वीडियोज़ में मिल जाएंगी। सभी परिभाषाओं को अच्छी तरह से हम समझ लेंगे और उनका प्रयोग भी समझ लेंगे कि किस सिचुएशन में किस आ, आ, वर्ण को हम किस नाम से जाना जा, जानते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से जैसे संहिता है या संयोग है, तो किस परिस्थिति में किस वर्ण का क्या नाम पड़ेगा ये परिभाषा में बता रखा है। उसके बाद अगला टॉपिक है संधि। तो संधि जो है मैं पढ़ा चुका हूँ, आप प्लेलिस्ट में जाएंगे अगर चैनल की तो वहाँ पर स्क्रॉल करेंगे उसको तो नीचे आपको एक फोल्डर मिल जाएगा संधि के नाम से, तो वहाँ पर सभी संधियाँ लगभग मैं बता चुका हूँ। उसके बाद एक बार फिर कोई डाउट आपका रह जाता तो फिर से उसको मैं बता दूंगा, अगर आप चाहते हैं तो कमेंट करके बता देना। उसके बाद अगला टॉपिक है सुबंत, और सुबंत में भी अगला टॉपिक है, मतलब उसका सब टॉपिक है अजंत, ठीक है। सुबंत क्यों कहते हैं उसको? क्योंकि इक्कीस प्रत्यय हैं, सुप प्रत्यय, ठीक है, सु और जस, अम और सस, इस तरह से इक्कीस प्रत्यय हैं और उन इक्कीस में पहला प्रत्यय जो है वो है सु और अंतिम प्रत्यय जो है वो जो अंतिम प्रत्यय वो है जो है सुप, ठीक है। तो पहला प्रत्यय सु और अंतिम जो शब्द वर्ण है प, तो इनको मिलाकर एक प्रत्याहार जैसा बन जाता है सुप। और इस प्रत्याहार के बीच में जितने जो प्रत्यय आते हैं वो हैं इक्कीस प्रत्यय, जिनसे कोई भी शब्द बनाया जाता है, कोई भी संज्ञा शब्द बनाया जाता है या सर्वनाम शब्द बनाया जाता है, ठीक है। प्रातिपदिक शब्दों में ये लगते हैं इक्कीस प्रत्यय, तो इसीलिए इसको सुप कहते हैं। और सुप लगे हों जिसके अंत में वो कहलाते हैं सुबंत, ठीक है। और उन्हीं सुबंत और उन सुबंतों को हम तीन भागों में बांट सकते हैं मुख्य रूप से, अजंत पुल्लिंग, अजंत स्त्रीलिंग और अजंत नपुंसकलिंग। और कुछ शब्द हलंत भी होते हैं, तो हलंत पुल्लिंग, हलंत स्त्रीलिंग और हलंत नपुंसकलिंग। तो इस तरह से जो है पूरा षडलिंग प्रकरण चलता है। आपने अगर लघु सिद्धांत कौमुदी पढ़ी है तो उसमें षडलिंग प्रकरण है एक पूरा, अजंत पुल्लिंग से स्टार्ट होता है और उसका पहला शब्द जो है वो है राम, ठीक है। तो सुबंत, सुबंत में अजंत, अजंत का मतलब अच बोलते हैं स्वरों को, अचस्वराह, ठीक है। अ ई उ री री ए ओ आई औ, ये है अच, ये हो जिसके अंत में वो हो जाएंगे अजंत, ठीक है। तो अजंत शब्दों की सिद्धि सिद्धि के विषय में जो है पूछ लिया जाता है। सिद्धि का मतलब उनको बनाने की प्रक्रिया क्या है। जैसे राम शब्द है या बालक शब्द है, हरि है, भानु है, गुरु है, तो इन शब्दों, ये शब्द बने कैसे, इसकी पूरी प्रक्रिया क्या है, वही है अजंत पुल्लिंग के बारे में समझना, सुबंत के बारे में समझना। और उसके बारे में अगर आप समझ जाते हैं तो आप व्याकरण की एक अच्छी खासी नॉलेज आपको हो जाएगी। और प्रश्न भी वहीं से बनते हैं एग्जाम में, जो नेट के सिलेबस में जो क्वेश्चंस आते हैं वो इसी प्रक्रिया में से आते हैं। अगर नेट के सिलेबस में जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है सुबंत, फिर लिखा है अजंत, फिर राम, सर्व, विश्वपा, हरि, इस तरह से लिखा हुआ है, तो इसमें राम का मतलब लिखा है जो, इसका मतलब ये नहीं कि राम की शब्द रूप आएंगे वहाँ पर। राम के जो शब्द रूप हैं सातों विभक्तियों में, उनको बनाने की प्रक्रिया क्या है, किन किन सूत्रों से वो निष्पन्न होते हैं, उन सब के विषय में वहाँ पर पूछा जाता है और उसी प्रक्रिया को समझने का प्रयास हम करेंगे, ठीक है। तो पहला शब्द अगर आप व्याकरण पढ़ते हैं पढ़ते हैं लघु सिद्धांत कौमुदी, तो वहाँ पर भी जो पहला शब्द है वो है राम, ठीक है। अजंत पुल्लिंग में पहला सूत्र है अर्थवत धातुर प्रत्यय है प्रातिपदिकम, और पहला जो शब्द है जिसको निष्पन्न किया जाना है वो राम है, ठीक है। तो पहले हम राम शब्द के रूपों को एक बार रिवाइज कर लेते हैं। आप ये जानते हैं कि व्याकरण का विशिष्ट अध्याय हम पढ़ रहे हैं सुबंत अजंत, और इसमें राम है, व्याकरण की छठी इकाई ये है, ठीक है। तो एक बार हम इसके रूपों को रिवाइज कर लेते हैं जो सातों विभक्तियों में राम के रूप बनते हैं, और उसके बाद हम प्रथम शब्द से लेकर के प्रथमा विभक्ति एक वचन में जो रूप बनता है राम, उसकी प्रक्रिया को समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। और इस तरह से सभी शब्दों को लेकर चलेंगे तो जल्दी से जल्दी हम समझ जाएंगे। तो सुबंत प्रकरण से, अजंत प्रकरण से जिस भी तरह के क्वेश्चन बनते हैं आपके, वो क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए, अगर आप मेरे साथ बोलना चाहते हैं तो बोल सकते हैं, साथ में नहीं तो आप अपने मन में भी उच्चारण कर सकते हैं। शुरू करते हैं। राम के शब्द रूप इस तरह से हैं। प्रथमा विभक्ति में राम है, रामौ, रामाः। द्वितीया में रामम, रामौ, रामान। तृतीया में रामेण, रामाभ्याम, रामै। चतुर्थी में रामाय, रामाभ्याम, रामेभ्यः। पंचमी में रामात्, रामाभ्याम, रामेभ्यः। षष्ठी में रामस्य, रामयोः, रामाणाम। सप्तमी में रामे, रामयोः, रामेषु। और संबोधन में बनता है हे राम, हे रामौ, हे रामाः। तो इस तरह से ये भी रूप इसके चलते हैं। प्रथम विभक्ति एक वचन का रूप है राम, ठीक है, और इसी की प्रक्रिया को आप समझते हैं। चलो, राम है शब्द जो है इसका मूल प्रातिपदिक है राम, और राम जो शब्द है, ठीक है, प्रातिपदिक में और पद में और शब्द में क्या फ़र्क है ये भी आपको पता चलेगा अभी, ठीक है। राम जो है वो पहले एक शब्द था, फिर उसकी अर्थवत धातु प्रत्यय से प्रातिपदिक संज्ञा हुई, और प्रातिपदिक संज्ञा होने के बाद उसमें सु ओजस आदि प्रत्यय लगे, और प्रत्यय बनने के बाद जब लगने के बाद जब राम है बना तो वो एक पद बन गया, ठीक है। जब प्रकृति और प्रत्यय का मेल हो जाता है तो पद कहलाया जाता है, ठीक है, सुप्तिगंतम पदम। तो अब राम बनने से पहले भी इसकी एक पूरी पहली प्रक्रिया चलती है, क्योंकि वैयाकरणों का मानना है कि सभी शब्द जो है उनके मूल में धातु हैं। आपने निरुक्त की वीडियोज़ अगर देखी होंगी तो निरुक्तों में, निरुक्त को पढ़ने के क्रम में वहाँ पर एक बहस होती है छोटी सी कि क्या हम सभी शब्दों को धातुज माने या नहीं माने, कुछ शब्दों को रूढ़ माने। तो उसमें नैरुक्त ये मानते हैं कि सभी शब्दों को धातुज मानना चाहिए, सभी शब्द धातु से बने हैं। तो उसी प्रक्रिया में राम शब्द भी किस धातु से बना होगा, तो रमु धातु से बना है, रमु क्रीड़ायाम।
ठीक है, रमु क्रीड़ायाम इस धातु से बना है ये। और इसका, इसकी जो व्याख्या करते हैं राम शब्द की, वो है रमनते योगिनः यस्मिन स राम है, कि योगी लोग जिसमें रमते हैं, ठीक है, योगी लोग जब ध्यान लगाते हैं तो जिसका बार बार मनन करते हैं, जिसमें वो रमण करते हैं, वो है राम, वह है जो, ठीक है, वह कौन है, वो राम है। तो रमनते योगिनः यस्मिन से राम है, इससे भी कई बार प्रश्न बन जाता है, इस व्युत्पत्ति से भी प्रश्न आ जाया करते हैं, तो ये आप याद रखना, रमनते योगिनः यस्मिन स राम है, रमु क्रीडायाम धातु से बना है। अब रमु धातु से राम शब्द तक की जो यात्रा है पहले उसको समझेंगे, और फिर राम शब्द से लेकर के राम है शब्द की जो प्रक्रिया है उसको हम समझेंगे। आप ये जानते हैं कि व्याकरण जो है इसमें सूत्र हैं, ठीक है, और कोई भी शब्द बनाने की प्रक्रिया, कोई भी पद बनाने की प्रक्रिया जो है वो विभिन्न सूत्रों से होकर जाती है। अलग अलग सूत्र अलग अलग कार्य करते हैं, ठीक है। कुछ संज्ञा सूत्र हैं, कुछ परिभाषा सूत्र हैं, कुछ विधि सूत्र हैं, कुछ नियम सूत्र हैं, ठीक है। तो अलग अलग सूत्रों के अलग अलग कार्य होते हैं, तो उन सभी सूत्रों के कार्यों को जानते हुए हम प्रक्रिया को जानने का प्रयास करेंगे। जैसे रमु धातु है, अब यहाँ पर रमु में देखिए अब र है, फिर म है, फिर म में उ की मात्रा लगी हुई है, तो एक सूत्र आता है उपदेशे अजनुनासिक इत, ठीक है। ये सूत्र क्या करता है कि उपदेश अवस्था में, उपदेश का मतलब क्या होता है, तीनों मुनियों ने जो कुछ भी कहा, पाणिनि, कात्यायन और पतंजलि, इन तीनों ने व्याकरण के क्षेत्र में जो कुछ भी कहा है वो सब उपदेश के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और उस उपदेश की प्रक्रिया में जो कुछ भी उन्होंने कहा है उसमें जो अच होगा, ठीक है, अच का मतलब अंतिम अच जो होगा, और अगर वह अनुनासिक होगा तो उसकी इत संज्ञा हो जाएगी। अब इत जो है वो एक संज्ञा है, ठीक है। इत संज्ञा क्या करती है, जब भी हमें किसी शब्द को हटाना होता है तो उसकी आवश्यकता वहाँ पर नहीं होती है, किसी वर्ण की आवश्यकता जब नहीं होती है प्रक्रिया में, शब्द को सिद्ध करने की प्रक्रिया में किसी वर्ण की आवश्यकता जब नहीं होती है तो इत संज्ञा उसकी कर दी जाती है। और उसका अगला स्टेप है तस्य लोप है, एक सूत्र है, उससे उसका लोप कर देना। लोप का मतलब उसे हटा देना। अब हटा देने का मतलब यहाँ पर उसको मार देना नहीं है, ठीक है, मतलब वो वहाँ पर उपस्थित नहीं है लेकिन उसको मानकर होने वाले कार्य होते रहेंगे, उसे उपस्थित माना जाएगा लेकिन वो दिखेगा नहीं आपको, ठीक है। अगर उसको मानकर होने वाली कोई क्रिया होगी तो वो कर सकते हैं, लेकिन वह स्वयं वहाँ पर उपस्थित नहीं रहेगा, उसको वहाँ से हटा दिया जाएगा, उसका लोप कर दिया जाएगा। तो रमु ये धातु है, उपदेश अजनुनासिक इतने क्या किया, रमु के अंत में जो उ है, ह्रस्व उ है, इसको इन्होंने कहा ये अच है, उपदेश अवस्था का है, मतलब तीनों मुनियों ने इसको माना है धातु, ठीक है। और साथ में इसका जो अंतिम उ है वो अनुनासिक माना गया है, ठीक है। अब किसे हम अनुनासिक माने, किसे हम अनुनासिक माने, ये कुछ नहीं, इसके विषय में कोई विस्तृत नहीं बता रखा है। सिर्फ ये कहा गया है कि जो स्वर हैं ये इनके अनुनासिक और अनुनासिक दोनों प्रकार के भेद होते हैं, ठीक है। जब हम वर्ण के 18 भेदों के बारे में पढ़ेंगे, मतलब अलग अलग वर्णों के भेद, और जो है वो 18 प्रकार का है, उनके विषय में जब हम पढ़ेंगे तो या हम यह बता चुके हैं उसके विषय में, तो वहाँ पर जो है आप जानेंगे कि ऊ जो है वो एक स्वर है और वो भी कितने प्रकार का है, ह्रस्व दीर्घ प्लुत, ठीक है, इस तरह से उदात्त अनुदात्त स्वरित, ठीक है, और फिर अनुनासिक और अननुनासिक, इस तरह से। तो ये अनुनासिक अ माना गया है इसको, और अनुनासिक अ के चलते इसकी इत संज्ञा हो गई, और इत संज्ञा होने के अगला स्टेप है तस्य लोप है, उसका लोप कर देना, और इस तरह से ऊ हट जाएगा तो बचेगा सिर्फ रम। ठीक है, अभी तक आ, कोई प्रश्न तो नहीं होना चाहिए, सीधी सी बात है। रमु धातु है, रमु धातु में ऊ की हमें ज़रूरत नहीं थी, इसको हमें हटाना था, तो इसकी इत संज्ञा करनी पड़ी। उपदेश अजनुनासिक इत एक सूत्र है, ये उस ह्रस्व यह उस ऊ की, ऊ का मतलब उस स्वर की इत संज्ञा कर देता है जो उपदेश अवस्था में अंत में आता है और अनुनासिक होता है। तो इसे उपदेश अवस्था का अनुनासिक माना गया है, अंतिम स्वर माना गया है, तो इसलिए इसको, इसकी इत संज्ञा हो जाएगी। और इत संज्ञा होने का अगला स्टेप उसका लोप करना है, तो तस्य लोप है एक सूत्र है, ये उसका लोप कर देगा। अच्छा, इत संज्ञा सूत्र कोई भी अलग अलग हो सकते हैं, लगभग छः सूत्र हैं जो इत संज्ञा करते हैं पूरे व्याकरण में, लेकिन लोप करने वाला सूत्र एक ही होगा, तस्य लोप है। ठीक है, तो इत संज्ञा की और तस्य लोप से उसका लोप कर दिया, बचा रम। ठीक है, अब रम बचा तो एक सूत्र आया हलश्च। ये सूत्र घय प्रत्यय का विधान करता है कि हलंत अगर कोई शब्द हो तो वहाँ पर घय प्रत्यय का विधान हम करेंगे प्रातिपदिक बनाने के लिए उसको, तो बन गया रम प्लस घय, ये प्रक्रिया हुई। अब घय में भी देखो य अंत में है तो एक सूत्र, अब इत संज्ञा दूसरा सूत्र करेगा क्योंकि ये एक हल है, उ जो है एक स्वर था, हल का मतलब ये एक व्यंजन है, तो व्यंजन के लिए दूसरा सूत्र आएगा, अंतिम में भी है तो ये जो य है घय का, ये अंत में भी है और हल भी है, तो हलंत्यम एक सूत्र आता है और ये हलंत्यम जो है इसकी इत संज्ञा कर देगा और तुरंत उसका लोप कर देगा, तस्य लोप है। ठीक है, तो बचा घ। अब घ की ज़रूरत भी हमें नहीं है, हमें तो घ में जो अ है वो चाहिए, तो घ को भी हटाना है, तो एक सूत्र आएगा लसक्वत तद्धिते। लसक्वत तद्धिते क्या करता है, ये कहता है कि ल हो, ठीक है, या श हो, तालव्य श, या कवर्ग का कोई वर्ण हो, तो मैं उसकी इत संज्ञा कर दूंगा। अगर वो वर्ण पद के अंत में नहीं है तो मैं उसकी इत संज्ञा कर दूंगा। तो ये घ जो है कवर्ग का वर्ण है, क ख ग घ कवर्ग का वर्ण है, और इसीलिए लसक पद्धति ने इसकी इत संज्ञा कर दी और तस्य लोपन उसका लोप कर दिया। तो फिर क्या बचा, घ में जो अ है वो सिर्फ बचा, तो र, रम और अ ये हो गया। अब म जो आधा था ये पूरा हो जाएगा अ के जुड़ने से। ठीक है, लेकिन अभी इससे पहले एक सूत्र आया, अलो अंत्यात पूर्व उपधा, ठीक है, कि अंतिम अल जो होगा सभी अलों में, अल का मतलब अल एक ऐसा प्रत्याहार है जिसमें सभी वर्ण आ जाते हैं। ऐ उण के अ से लेकर के अंतिम हल जो चौदह माहेश्वर सूत्र हैं उनमें पहला सूत्र है ऐ उण, है ना, और अंतिम जो सूत्र है वो है हल। तो ऐ उण के अ से लेकर के अंतिम हल के ल तक एक अल प्रत्याहार बनता है और उस पूरे अल प्रत्याहार में सभी वर्ण आ जाते हैं। तो उन अलों के मध्य में जो अंतिम अल होगा अलो अंत्यात, उसके ठीक पहले वाला जो स्वर होगा उसकी उपधा संज्ञा हो जाएगी, अलो अंत्यात पूर्व उपधा, ठीक है। तो यहाँ पर अंतिम अल क्या है, रम में, और म है, ठीक है, और इसके ठीक पूर्व वाला वर्ण क्या है, र में जो अ है वो इसके ठीक पहले वाला स्वर है, ठीक है। रम ऐसे ही तो बना, र में अ है फिर म है, तो अंतिम अल हुआ म और इसके ठीक पूर्व हुआ अ, तो इस अ की उप, उपधा संज्ञा हो जाएगी अलोअंत्यात पूर्व उपधा सूत्र से। और उप, अत उपधाय सूत्र आया, इसने कहा जिसकी उपधा संज्ञा होगी, र, र में जो अ है उसकी उपधा संज्ञा हुई है। अत उपधाय एक सूत्र आया, इसने कहा कि जब जिसकी उपधा संज्ञा होगी मैं उसको दीर्घ कर दूंगा, ठीक है, उसको दीर्घ कर दूंगा। अब दीर्घ में क्या होगा कि अ का दीर्घ रूप क्या होता है, आ होता है, तो ये बन गया राम। र में जो अ है उसको दीर्घ हो गया तो रा बन गया, तो राम। अब अ जो है ये म में जुड़ जाएगा तो बन गया राम शब्द पूरा। अब यहाँ पर ये सिर्फ अभी राम शब्द बना है, ठीक है, इसके आगे की प्रक्रिया नहीं है, अभी राम शब्द ही बना है। वर्ण सम्मेलन हम कर देंगे, मतलब सभी वर्णों को जोड़ देंगे। र में जो अ है उसको उपधा दीर्घ हो गया तो रा, राम बन गया, म आधा था तो पीछे घ प्रत्यय का अ बचा हुआ है, ये ये अ हलंत अ म में जुड़ जाएगा तो म पूरा हो जाएगा, तो राम शब्द यहाँ पर बन गया है। अभी ये सिर्फ शब्द हुआ है, इसकी प्रातिपदिक संज्ञा भी नहीं हुई है, ठीक है। तो यहाँ तक की प्रक्रिया को हम अभी समझे, एक बार और इसको रिवीजन कर लेते हैं, इसका एक बार रिवाइज कर लेते हैं। रमु धातु है, प्रश्न यहाँ से कई तरह के बनते हैं, मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक ये है, ठीक है। राम शब्द जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और सिर्फ नेट के लिए ही नहीं, अन्य भी संस्कृत के जो भी टीजीटी पीजीटी एग्जाम्स होते हैं वहाँ पर भी ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप इसको अच्छे से समझ लें और शेयर भी करें अपने दोस्तों के साथ। तो रमु धातु है राम में, उपदेश अनुनासिक इत सूत्र ने ऊ की इत संज्ञा करी, रमु की ऊ की इत संज्ञा करी, तस्य लोप ने लोप किया, बचा रम। फिर एक सूत्र आया हलश्च, हलश्च से इसमें घई प्रत्यय हुआ। अगर पूछा जाता है कि राम में कौन सा प्रत्यय है तो घई प्रत्यय है। घई प्रत्यय हुआ, घई में य की हलंत्यम से इत संज्ञा होगी, घ की लसक और तद्धित से इत संज्ञा होगी, तस्य लोप से लोप हो जाएगा और बचेगा अ, ठीक है। घ में जो अ है वो अ बचेगा।
सिचुएशन हो जाएगी रम और अ। अब यहाँ पर अलुअंत्यात पूर्व उपधा से रम का जो र में जो अ है उसकी उपधा संज्ञा होगी और अत उपधाय से उस उपधा को दीर्घ हो जाएगा तो बन जाएगा राम, ठीक है। और इन सभी को हम जोड़ देंगे, ये, ये म हलंत है, इसमें कोई स्वर नहीं जुड़ा हुआ है, हल है, और अ जो है पूर्व में जुड़ जाएगा तो म पूरा हो जाएगा और इस तरह से बन जाएगा राम शब्द, ठीक है। अब यहाँ पर हमें इसकी, अब हमें इसमें विसर्ग लाना है तो विसर्ग लाने के लिए प्रत्यय लगाने पड़ेंगे। प्रत्यय तभी आएंगे जब इसकी प्रातिपदिक संज्ञा होगी। तो सूत्र आता है, अब यहाँ पर पहला सूत्र जो अजंत पुल्लिंग का पहला सूत्र है लघु सिद्धांत कौमुदी में, अर्थवत धातुर प्रत्यय है प्रातिपदिकम। ये सूत्र क्या कहता है कि ऐसा शब्द जो अर्थवान हो, जिसका अपना एक अर्थ हो, ठीक है, जो किसी अर्थ का, जो किसी एक अर्थ को बताता हो, लेकिन वो न तो धातु हो, ठीक है, अधातु, अर्थवत धातुर, अधातु, न तो वो धातु हो न ही वो कोई प्रत्यय हो, तो ऐसे शब्द की हम प्रातिपदिक संज्ञा कर देंगे। तो राम शब्द न तो धातु है न ये प्रत्यय है, बल्कि ये एक ऐसा शब्द है जिसका अपना एक अर्थ है। क्या अर्थ है इसका? रमनते योगिन है यस्मिन से राम है, योगी जिसमें रमण करते हैं उसे राम कहते हैं, ठीक है। तो ऐसा शब्द ये प्रातिपदिक संज्ञा होने की सभी शर्तों को पूरा कर रहा है, इसलिए इसकी प्रातिपदिक संज्ञा हो जाएगी। तो ज्ञा प्रातिपदिक सूत्र ने कहा कि या तो ज्ञंत हो, ज्ञंत का मतलब ग, ङ है जिसके अंत में, ऐसे किसी प्रत्यय से जुड़ा हुआ कोई शब्द हो, या फिर उसकी प्रातिपदिक संज्ञा हुई हुई हो, ठीक है। अब राम यहाँ पर जो है इसकी प्रातिपदिक संज्ञा हो रखी है तो कोई दिक्कत नहीं है, तो उसमें प्रत्यय लगा दिया जाएगा। तो एक सूत्र है प्रत्यय, प्रत्यय उसमें लगा दिया जाएगा। प्रत्यय कहाँ पर लगेगा? तो परश्च सूत्र आया एक, इस सूत्र ने कहा कि प्रत्यय हमेशा पर में ही लगेगा, बाद में ही लगेगा, राम से पहले आप प्रत्यय नहीं लगा सकते, राम किसी भी शब्द के बाद में ही प्रत्यय लगेगा, ठीक है। तो प्रत्यय आएगा, प्रातिपदिक संज्ञक शब्द में आएगा या फिर ज्ञंत शब्द में आएगा, तो राम एक प्रातिपदिक संज्ञक शब्द है, ठीक है, उस इसके इस, अतः इसमें प्रत्यय लग सकता है। तो प्रत्यय कहाँ पर लगाएं? तो परश्च सूत्र ने बताया कि पर में लगाना है, आपको बाद में लगाना है, तो राम के बाद प्रत्यय लगेगा, ठीक है। अब कौन सा प्रत्यय लगाएं? प्रत्यय लगाना है ये तो पता चल गया, कहाँ लगाना है ये भी पता चल गया, लेकिन कौन सा प्रत्यय लगाया जाए? तो फिर यहाँ पर एक सूत्र आता है सौजस्मौट षष्ठाभ्याम भिस्गेभ्याम भिस्गसिभ्याम, एक इक्कीस प्रत्ययों का वर्णन इस सूत्र में किया गया है, ठीक है। गस ओस आम गी ओसुप, इसमें इक्कीस प्रत्यय बता रखे हैं जो सातों विभक्तियों में चलते हैं। सु ओजस अम और षष्ठाभ्याम भिस गेभ्याम भ्यस गसीभ्याम भ्यस गस ओस आम, ये जो है वो, और गी और सुप, ये जो है ये इक्कीस प्रत्यय हैं। तो अब ये 21 प्रत्यय हैं, इसीलिए 21 रूप बनते हैं सातों विभक्तियों में, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन के हिसाब से, ठीक है। तो अब 21 प्रत्यय इस सूत्र ने हमारे सामने उपस्थित कर दिए। इस सूत्र ने प्रातिपदिक संज्ञा करी, ज्ञा प्रातिपदिका प्रत्यय परश्च, इन सूत्रों ने बताया कि प्रातिपदिक संज्ञक सूत्र में प्रत्यय लगेगा और बाद में लगेगा, तो कौन से प्रत्यय लगाए जाएं, तो एक सूत्र आया सौ जस्मौट षष्ठाभ्याम भिस्गेभ्याम, इस सूत्र ने 21 प्रत्यय सामने रख दिए, भाई ये है प्रत्यय, इनमें से लगा लो किसी को और अपना शब्द रूप बना लीजिए, ठीक है, जो भी आप बनाना चाहते हैं। हमें राम है बनाना है तो हम 21 में से किसे लगाएं, ठीक है, 21 के 21 सामने पड़े हैं तो किसे लगाएं। तो एक सूत्र आया सुपह, इसने थोड़ा सा सरल कर दिया। इस सूत्र ने क्या किया, जो 21 प्रत्यय थे उनमें से पहले को बोला कि ये एक वचन है, दूसरे प्रत्यय को बोला ये द्विवचन है, तीसरे प्रत्यय को बोला ये बहुवचन है, फिर जो चौथा आएगा वो वो एक वचन है, ठीक है, पांचवा द्विवचन, छठा बहुवचन, फिर सातवां एक वचन, इस तरह से। जैसे सु और जस, इसमें सु एक वचन है, औ द्विवचन है और जस बहुवचन है। फिर अम और शस अगले हैं तो अम एक वचन है, औठ द्विवचन है और शस बहुवचन है। तो इस तरह से इक्कीस प्रत्ययों को इन्होंने तीन भागों में, तीन तीन भागों में बांट दिया, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। तो 21 को हम तीन भागों में बांटेंगे तो सात प्रत्यय हमारे पास ऐसे हो गए जो एक वचन है, सात प्रत्यय ऐसे हो गए जो द्विवचन के हैं और सात प्रत्यय ऐसे हो गए जो बहुवचन के हैं, ठीक है। अब हमारे पास राम है, ये लगाना है, तो अब हमारे पास क्या हुए, सिर्फ सात प्रत्यय बचे। अभी तक हमारे पास 21 प्रत्यय थे, अब हमारे पास सात प्रत्यय बचे, ठीक है, क्योंकि हमें द्विवचन और एक वचन का विधान यहाँ पर इन्होंने कर दिया। अब यहाँ पर एक सूत्र आया, प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्रे प्रथमा, और ये कारक का सूत्र है, ठीक है। तो अगर आपको कारक के विषय में विस्तृत रूप से समझना है, इस सूत्र की अपनी एक विस्तृत व्याख्या है, बहुत अच्छी व्याख्या है, और सिद्धांत कौमुदी में कारक प्रकरण में बहुत अच्छे से इसको समझा रखा है कि प्रातिपदिकार्थ मात्र में, लिंग मात्र में, परिमाण मात्र में और वचन मात्र में प्रथमा विभक्ति लगती है। तो इसको अगर आप जानना चाहते हैं अच्छी तरीके से तो कारक प्रकरण के बारे में तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर कारक प्रकरण का फोल्डर बना हुआ है, उसे आप खोलेंगे तो आपको कारकों के बारे में अच्छा ज्ञान वहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। सिद्धांत कौमुदी को शब्दशः वहाँ पर समझा रखा है। तो इस सूत्र ने बताया कि प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्र प्रथमा, हम प्रथमा विभक्ति का विधान करते हैं, लेकिन कहाँ पर, वचन मात्र में, परिमाण मात्र में, लिंग मात्र में और प्रातिपदिकार्थ मात्र में, ठीक है। तो राम क्या है इनमें से, क्या राम कोई लिंग है? नहीं। राम परिमाण है? नहीं है, ठीक है। राम कोई वचन है? नहीं। राम तो प्रातिपदिकार्थ है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर प्रथमा विभक्ति का विधान हो गया।
ठीक है, प्रथमा विभक्ति का मतलब अब सात भागों में बांट दिया था, प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, ये सात भागों में आ गया तो प्रथमा विभक्ति का विधान हो गया। प्रथमा विभक्ति में भी तीन प्रत्यय हैं, सु और जस। ठीक है, तो ये तीन प्रत्यय अब हमारे पास आ गए। पहले हमारे पास इक्कीस थे, फिर सात बचे, फिर उनमें से भी अब सिर्फ तीन प्रत्यय बचे। अब हमें कौन सा प्रत्यय लगाना है, हम इस प्रक्रिया पर चल रहे हैं ना। अब इसमें से एक सूत्र और आया, द्वय की और द्विवचन का वचन है। इस सूत्र ने बताया कि जहाँ पर दो संख्याएं होंगी वहाँ पर द्विवचन वाला प्रत्यय लगेगा, जहाँ पर एक संख्या होगी वहाँ पर एक वचन वाला प्रत्यय लगेगा। तो प्रथमा विभक्ति में तीन प्रत्यय आते हैं, सु, औ, जस। ठीक है, इसमें द्विवचन वाला जो प्रत्यय है वो है औ और एक वचन वाला प्रत्यय जो है वो है सु। ठीक है, तो हमें चाहिए एक वचन वाला प्रत्यय, क्योंकि राम एक एक वचन का है, तो इसीलिए यहाँ पर इस सूत्र ने फिर यहाँ पर सु और जस में से भी सिर्फ सु को का विधान किया। और अब हमारे पास स्थिति क्या आई, राम प्लस सु। बात समझ में आई? एक बार पूरा एक बार रिवाइज कर लेते हैं। पूरा का मतलब राम शब्द से आगे अर्थवत धातु प्रत्यय प्रातिपदिकम सूत्र ने प्रातिपदिक संज्ञा कर दी। ज्ञा प्रातिपदिकात सूत्र ने बताया कि प्रातिपदिक संज्ञक सूत्र में प्रत्यय लगेगा। प्रत्यय है शब्द में बोला हाँ प्रत्यय लगेगा। कहाँ पर लगेगा? परश्च ने बताया प्रातिपदिक संज्ञक शब्द के बाद लगेगा। ठीक है, तो कौन सा प्रत्यय लगाना चाहिए? तो स्वजस्मोट षष्ठाभ्याम भिस्गेभ्याम भिस्कसीभ्याम भिस गसोसाम गियो सुप, इस सूत्र ने बताया कि ये 21 प्रत्यय हैं लगाने के लिए हमारे पास 21 के 21 उसने उपस्थापित कर दिए। सुपह ने क्या क्या कहा कि 21 के 21 तो हम नहीं लगा पाएंगे एक साथ, तो उसने एक वचन द्विवचन बहुवचन में उनको विभक्त कर दिया। आप एक वचन के हमारे पास सात आ गए, ठीक है, या फिर विभक्तियों में उनको बांट दिया तो सात विभक्तियों में अलग अलग बन गए। अब सात विभक्तियों में हमें एक प्रथमा विभक्ति का चाहिए, कर्ता कारक का चाहिए, तो प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्रे प्रथमा इस सूत्र ने बताया कि इन जो सात विभक्तियां हैं इनमें से प्रातिपदिकार्थ मात्र में प्रथमा होगी, तो हमें प्रातिपदिकार्थ मात्र में करना है प्रत्यय का विधान। तो हमारे पास तीन प्रत्यय आ गए प्रातिपदिकार्थ मात्र वाले, सु औ जस शुरुआत वाले, ठीक है। और उसमें से भी अब तीनों आए, तीनों वचनों के आए, तो तीनों वचनों में से क्या तीनों लगा दें या दो लगाएं या एक लगाएं? तो इसने बताया कि द्वय की और द्विवचन का वचन है। इस सूत्र ने बताया कि जहाँ पर दो संख्याएं होंगी वहाँ पर द्विवचन का लगेगा और जहाँ पर एक संख्या होगी वहाँ पर एक वचन का लगेगा। एक सूत्र बाद में आता है वो बहुशु बहुवचनम, कि जहाँ पर दो से अधिक संख्याएं होंगी वहाँ पर बहुवचन का लगेगा, लेकिन हमें यहाँ पर एक वचन का चाहिए तो हमने एक वचन का लिया, सु और जस में से एक वचन का है सु, तो हमने प्रत्यय लिया सु, ये सुप प्रत्यय है, राम प्लस सु। ठीक है, यहाँ तक की प्रक्रिया आपको समझ में आ गई, तो आगे बढ़ते हैं। किसी भी तरह का आपका कोई प्रश्न हो तो आप सीधे कमेंट बॉक्स में डालिए, मैं जल्दी से जल्दी उसका आंसर आपको दे दूंगा। ठीक है, साथ में है, अब यहाँ पर सु में वही कंडीशन आ गई, इसमें भी ऊ लगा हुआ है। ठीक है, स सु कैसे बना है, स प्लस ह्रस्व ऊ है इसमें, छोटा ऊ जिसे कहते हैं आप, तो अब ये भी उपदेश अवस्था का है, क्योंकि सूत्र में आया है तो पाणिनि ने कहा है, और पाणिनि कात्यायन पतंजलि जो कुछ भी कहेंगे वो उपदेश है। तो उपदेश अजनुनासिक इत, इस सूत्र ने इसकी इत संज्ञा कर दी, इत संज्ञा होते ही हो जाएगा उसका लोप, तो बचेगा सिर्फ स, ठीक है, राम प्लस स। फिर एक सूत्र आया ससजुषोरुः। ससजुषोरुः सूत्र क्या कहता है कि अगर सु का स बचा हुआ है और सजुष एक शब्द है, सजुष शब्द का स बचा हुआ है, तो इन दोनों प्रकार के सौ में से किसी भी एक सौ अगर प्रक्रिया में आता है, कोई स आता है दंत्य स, तो मैं उसको रू कर दूंगा, तो मैं उस स के स्थान पर रू कर दूंगा। तो वही इसने कर दिया, राम प्लस स था तो उस सु का स बचा हुआ था, स के स्थान पर रू कर दिया। अब रू में फिर से उ आ गया, तो उपदेश अजनुनासिक इत सूत्र उसकी संज्ञा करेगा, तस्य लोप है, लोप कर देगा। अब इसमें एक प्रक्रिया ये बता रखी है कि अगर बार बार हमें इत संज्ञा करनी पड़ रही है, लोप करना पड़ रहा है, तो बार बार अगर हम सूत्रों को नहीं लगाना चाहते हैं तो इसकी जगह पर हम एक टर्म का यूज कर सकते हैं, उसे कहा गया है अनुबंध लोप है। ये कोई सूत्र नहीं है, लेकिन हम इसको शॉर्ट फॉर्म कर सकते हैं, अनुबंध लोप, कि हमने राम प्लस रू था, अनुबंध लोप कर दिया तो राम प्लस र बचा। व्याकरण की प्रक्रिया वाला समझ जाएगा कि इसने दो सूत्र नहीं लगाकर खाली बता दिया कि हाँ यहाँ पर अनुबंध हुआ है। अनुबंध का मतलब प्रक्रिया जो है उसको हमने थोड़ा शॉर्ट कर दिया है। उपदेश अनुनासिक सूत्र ने ऊ की संज्ञा करी, तस्य लोप ने लोप किया, बचा राम प्लस र। अब र जो है, एक सूत्र यहाँ पर और लगा, वो संज्ञा सूत्र है विरामोवसानम। विरामोवसानम सूत्र क्या करता है, ये अवसान संज्ञा करता है। अवसान की परिभाषा इस सूत्र में ही दी हुई है, विराम अवसानम, कि अवसान किसे कहते हैं, विराम को अवसान कहेंगे। जिसके बाद कुछ न बचे, जहाँ पर समाप्त हो जाए, उसे कहते हैं विराम, और उसी विराम को व्याकरण की परिभाषा में अवसान कहा गया है, ठीक है। तो विरामोवसानम, अब राम प्लस र, र के बाद कुछ बचा ही नहीं है, कोई वर्ण बचा है नहीं बचा, तो र के बाद क्या हो गया, र की क्या होगी, अवसान संज्ञा हो गई। अब कोई भी संज्ञा क्यों की जाती है, इससे पहले क्यों नहीं कही, तो उसकी ज़रूरत नहीं थी, अब जब ज़रूरत पड़ी है तो उसकी संज्ञा कर दी है, अवसान संज्ञा कर दी। तो अवसान संज्ञा करने का फल क्या है, खरवसानियोर विसर्जनीय, एक सूत्र आता है। ये सूत्र कहता है कि अगर र के बाद कोई खर प्रत्याहार का वर्ण हो, खर प्रत्याहार, ठीक है, खर प्रत्याहार में कौन कौन से वर्ण आते हैं, खफ छटत चटत कपय स श स, ये ये जो वर्ण है ये खर प्रत्याहार में आते हैं। तो अगर र के बाद खर प्रत्याहार का कोई वर्ण हो, या वह, या र के अवसान संज्ञा हुई हो, या र के बाद अवसान हो, ठीक है, खर अवसान यो हो, तो र के बाद कुछ नहीं है तो तो इसका मतलब सीधी सी बात है अवसान है, ठीक है, विराम है, अवसान है। तो अगर खर प्रत्याहार का कोई वर्ण हो पीछे, या अवसान हो तो उस र को मैं विसर्ग कर दूंगा, विसर्जनीय है, वह र विसर्जनीय होता है, विसर्ग बनने लायक होता है, ठीक है, तो उसको विसर्ग बना दिया जाता है। और वही हुआ, र के बाद कुछ था नहीं तो उसकी अवसान संज्ञा हो रही थी, तो खर वसानी और विसर्जनीय सूत्र ने उस र को विसर्ग कर दिया और बन गया राम है। राम है शब्द पूर्ण हुआ और अब जो है एक पद बन गया है। तो अब हम इसका संस्कृत भाषा में प्रयोग कर सकते हैं, अभी तक नहीं कर सकते थे, ठीक है। तो इस तरह से राम है शब्द जो है निष्पन्न हुआ। अब ये पूरी प्रक्रिया अगर आपने समझ ली तो लगभग अजंत पुल्लिंग, अजंत स्त्रीलिंग, अजंत नपुंसकलिंग, हलंत पुल्लिंग, हलंत स्त्रीलिंग और हलंत नपुंसकलिंग, इस पूरी प्रक्रिया को समझने में आपको बहुत आसानी हो जाएगी। अगर आपने सिर्फ उसमें आप क्या है कुछ कुछ सूत्र बदलते रहेंगे और अलग अलग शब्द रूप निष्पन्न होते रहेंगे, लेकिन मुख्य रूप से यही कुछ सूत्र जो हैं ये हर सिद्धि में आते ही आते हैं। जैसे कि प्रथमा विभक्ति के लिए प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मातृ प्रथमा आएगा ही, द्विवचन एक वचन के लिए द्वय के और द्विवचन एक वचन आएगा ही। जहाँ पर भी अंतिम उ की अंतिम स्वर की संज्ञा करनी होगी तो वहाँ पर उपदेश अनुनासिक आएगा ही, ठीक है। हलंत्यम सूत्र लगभग सब जगह आएगा ही, जहाँ पर भी अंतिम हल की संज्ञा करनी होगी। तस्य लोप है तो सब जगह लगेगा ही। लशक्व तद्धिते जहाँ पे ल श और कवर्ग की संज्ञा करनी होगी वहाँ लशक्व तद्धिते लगेगा। इसके अलावा अन्य भी हम शब्दों को सम, सूत्रों को समझेंगे जो संज्ञा करते हैं अलग अलग सिचुएशन में। अर्थवत धातु प्रत्यय प्रातिपदिकम ये सूत्र आएगा ही। छहों प्रकार के लिंगों में, ठीक है, अजंत पुल्लिंग, अजंत स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग और हलंत स्त्रीलिंग नपुंसकलिंग, उन सब में स्वजस ये वाला सूत्र तो सभी में आएगा, स्वजस्म और षष्ठाभ्याम, क्योंकि 21 प्रत्ययों का विधान ही ये करता है, सुबह सब जगह आएगा ही। तो अगर आपने एक सिद्धि को अच्छी तरह से समझ लिया और उसकी पूरी प्रक्रिया को आपने समझ लिया तो आप लगभग सुबंत प्रकरण को आपने 50% मतलब समझ लिया है। बाकी का 50% समझने के लिए आपको अन्य रूपों की सिद्धि करने में जो अलग-अलग विशेष सूत्र लगते हैं उनको समझना बस अब बाकी रह गया है, तो वो भी हम आपको समझा ही देंगे, ठीक है। तो रामाय शब्द इस तरह से निष्पन्न होता है। और अब इसकी अगली वीडियो में जो है हम राम के बचे हुए जितने भी हैं शब्द बचे हुए हैं शब्द रूप, ठीक है, मतलब 21 में से एक तो हमने करा दिया तो बाकी बचे 20, तो बाकी के बीसों के बीसों को हम अगली वीडियो में आपके सामने रख देंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। कोई भी आपका प्रश्न हो वो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, और सरल करना है तो उसको भी आप बताइए, और मैं इसको विस्तृत रूप से बता सकता हूँ। मैं तो सोचता हूँ कि टाइम कम हो इसलिए मैं जल्दी से जल्दी बताने का प्रयास करता हूँ। इसको और सरल माध्यम से समझना चाहते हैं तो फिर मैं एक एक सूत्र की वृत्ति को और उसको अलग अलग उदाहरणों में दर्शा के वो भी करा सकता हूँ, बस उससे टाइम आपका थोड़ा सा ज़्यादा वेस्ट होगा और कुछ नहीं। तो मैं समझता हूँ कि आप इतना समझ जाते हैं। अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसको फॉलो करूँगा और उस हिसाब से फिर यहाँ पर आपको बताने का प्रयास करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिए, शेयर कीजिए वीडियो को। नमस्कार, धन्यवाद।